प्रेंज क्यासी है आप सब खंशामीन में प्रेंज ने अगरालाज आपके फेशल प्रिंदिंग में स्वागत करती हूं तो गर्मियां आ गई है और कच्चियां हम सुरू हो गए है आने क्यों ने कच्चियां हम से कुछ आसर बनाया जाए किसी हमारा कुछ रिप्रेशिंग ट्रिंग पन के तयार हो जाए और मैं आज आपके कच्चियां का पाना बताने जारी हूं जो कि बहुत ही ठंडा ठंडा कुल कुल लगता है पीडिवे और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए प्लिस लाइम शेयर करें और सब्सक्राइम करें अब प्लें अब सब्सक्राइम के पास जो चुटशा बेल आइकन है इसे जरूर क्रस कर दें ताकि मेरा नया वी अइसे मेने अच्छा से ढूलिया है ताला नमक भी किंडी शफेद नमक भेका वाजीर आपॉसंद और लिगे तियार हो गया है करना है इसका पल्प जो है इसे हम क्या करेंगे यह देखिए इस तरह इसका पल्प निकाल देंगे सारा इस तरह से मैं इसका सारा पल्प निकाल दिया है अब इसके हम क्या करेंगे सबसे पहले तो जो हम देखिए इसे में जाल दूंगे आप पत्ते डालती है अगे जो हमारे कि पाँ जो गॉयल किया वह न इसमें क्या करना है इसका पानी ने कम लेना है और हम क्या करेंगे इसके उगाट अजो पानी करा तो इसमें दूसरे बावल में इसका पानी निकाल देखिए जो पर में आया वह है और ये बादी का ज्राम हमारा है इसे इसमें डाल देखिए अब मैं इसमें चीनी में अड़ करूंगी ये मैंस में तरी टेबल स्पून चीनी में डाल देखिए बन को टेबल स्पून सफेज नमर और आप टेबल स्पून काला नमर तर डाल के ऐसे ब्लेंट कर देती हूं ये हमारा आम पुदी ने पत्ते एकदम पिसा गये हैं अब हम इट बॉल में चली रखी है और इसमें लिंक ये हैं इसमें डाल देखिए किसी इसमें की ख़़र से इस तरह हमें इसमें निकालना है शान लेना है कर दो की खब म eliminे हम ज्ये माजेशा हूं ज्यां से पिसक्थ ख़ो निक मैं इसमें पाई जाओ। को जो जो भे हम को मिनी aग को बूल से को तो यह मैंने पानी रचा था ना उसी मैं ऐड कर दूंगी पेखना नहीं है उसे अच्छे से इस तरह करके छान लेना है हमारे पत्ते जो है देखे पत्ते थोई उपी साह गए है और फोई उपर रहा गए है वो इसमें रहा है कैसी तरह थाउ टूंगी तेदध विण लेन अच्छे से थोड़ा शैखन तो रिखना कर लêmuating आ अब मैंने पर दूंगी ऑस तो दीखन कशान की है और फिसमें से अच्छे से थोड़ा करते हैं कि आप खटा पीनस चाहते हैं या थोड़ा मीठा या ज्यादा मीठा यह जो मैंने बनाया है नॉर्मल बनाया है नॉर्मली इसके स्टाफा ही होता है यह है अब इस ग्लास में मैं छोड़ा सिर्व बरफ टाल हूंगे और यह जो हमारा आप बना बना हुए है इस चीज और मैं बचा रही हूं यह जो पुदीने के पत्ति है ना ऐसे तो मैंने इसमें अंदर में डाली है अगर आप अगर इसका और भी अच्छा टेस्ट लेना चाहते हैं तो इसे देखे इसके मैंने बोर के पुड़ा से हाथ में इस तरह इसे त्वेश्ट कर दीजिए और फिर इसे इसमें डाल दीजिए और आप उपर से यह हमारा बना हुआ अंग बना मैं इसमें डाल दूँगी आपके घर में बिल्कुल रिफ्रेश आपका पना पनकी तैयार हो गया है जिसे यह भूपने से खूद आए या आपके बंचे आए यह आपके घर में कोई भी केस्ट आप उसे देंग पीके पन आपका बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा अगर आपके मेरा वीडियो पस्तेता अगले नहीं वीडियो के साथ मैं फिर आपसे मिलती हूं झांक यू झांका टू नहीं ताव हो जाएगा जू भी को जा आपके मेरा हूं